नवस्कार दोस्तों, Fusion Kitchen में आपका एक बार फिर से हादिक स्वागत है अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किए इसको सब्सक्राइब करें और हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकोन को जरूर क्लिक करें अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आती है जादा से जादा शेयर करें और लाइक करना ना भूले दोस्तों ये देखिए हमने आपके लिए बनाए है कश्मीरी लाल आलू ये बहुत टेस्टी सबजी बनती है इसको आप स्टीम राइस के साथ खाएं आपको मज़ा आ जाएगा आप इसको जरूर ट्राइ करें चलिए हम आपको बताते हैं ये हमने आपके लिए कैसे बनाए है यहाँ पर हमने कश्मीरी मिर्चे लिए है आठ के करीब हमने मिर्चे लिए है इनको हमने ओवरनाइट सोक कर लिया था ये आप देखिए कितनी फूल गी है एक कफ हमने पानी लिया था गरम पानी में हमने इनको सोक किया ये मिर्ची ऐसी होती है ये आप देखिए ये फूल इनको हम पीछे से कट करेंगे, यह आप देखिए, ऐसे हम कट कर देंगे सीजर से, और इसके जितने भी सीट्स है वो सारे हमने निकालने हैं, यह सारे निकालने के बाद हमने इनको पीस लेना है, इसकी एक पेस्ट बना लेनी है, फिर हम आगे सबजी बनाना शुरू करेंगे यहां आप देख सकते हैं हमने पेश्च बना के तियार कर लिया यह आप देखिए हमने total 4 टेबल स्पून के करीब पानी डाला था इसके अंदर और हमने पेश्च बना लिया और साथ ही हमने यहां पे आलू लिया बेबी पेटाटो हमने लिया है यह आप देख सकते हैं जो हम कश्मीरी लाल आलू बना रहे हैं उसके लिए हमें ऐसे ही आलू चाहिए अगर आपको यह आलू ना मिले तो आप बड़े आलू भी ले सकते हैं उनको 4 पीसीज में कट कर सकते हैं फिर आप यूज कर लें इनको हमने बोईल किया हुआ है चलिए हम आगे सब्जी बनाना शुरू करते हैं अब आगे कश्मीरी लाल आलू बनाने के लिए यहाँ पे हमने ओईल गरम होने के लिए रखा हुआ है 4 टेबल स्पून हमने ओईल लिया है फ्लेम हमने sıलो ही रखी होई है इस टाइम पे इस टाइम पे हम फ्लेम मीडियम कर देते हैं और मिक्स कर देते हैं हलका सा कड़ी पत्तो को llेते हैं बहुत ही मज़ेदार यह अलू बन रहे हैं इस इसको आप ज़रूर बनाएं वो plain rice के साथ खाएं, आपको बहुत मजाएगा, कड़ी पत्ते आपके सूखे होने चाहिए, अगर गिले होने तो बहुत ज़्यादा चीटे आएगी, अच्छे से mix हो गया है, वो हलके से fry हो गया है, इससे ज़्यादा हमने निकरने अभी, और जो हमने paste बनाई थी, कश्मीरी मिर्ची, ये डालेंगे, mix कर देते हैं, बहुत ही simple ये recipe है, ना इसमें अद्रक जाएगी, ना इसमें गार्लिक जाएगा, ना अनियन जाएगा, ना ही टमाटर जाएगे, और जब आप इसको खाएंगे, तो आपको मजा जाएगा, बनाना भी बहुत ही असान है, बस एक मिन मिर्ची को भी डाल के cook करते हुए, बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है, कड़ी पत्ते और मिर्ची की, इस टाइम पे हम इसमें भुनावा जीरा पाउडर मिलाएंगे, वन टेबल स्पून डालना है, भरके आपने डालना है ये, और वन टी स्पून इसमें अमचूर पाउडर मिलाएंगे, और स्वाद के नुसार इसमें नमक डाल देंगे, मिक्स कर देते हैं, जो ये हमने कश्मीरी मिर्चे यूज़ की हैं, ये ज़्यादा तिकी नहीं होती, बहुत ही माइल्ड फ्लेवर होता है इसका, खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती हैं, दो मि के लिएट हो गये हैं, मसाले को कुकोते हुए, इस तयम पर हम इसमें 1-2 टी स्पून चाट मसाला डालेंगे, और आदा कप पानी डालेंगे, मिक्स कर देते हैं, और जो हमने बॉइड बाइड अलु लिया है, वो डाल देंगे, जो हमने ये अभी आलू लिये हैं ये भी थोड़े साइज में बड़े हैं लेकिन इससे थोड़े से छोटे आते हैं क्योंकि अभी मार्किट में आलू थे नहीं वे इसी साइज के मिल रहे थे मिक्स कर देते हैं इसको 10 मिनट तक हमने ऐसी कुक होने रहे न अलू को अच्छे से मसाले के फ्लेवर साजाएंगे इसके अंदर यह 10 मिनट हो गए हैं आलू को कुक करते हुए यह आप देखे कितना अच्छा कलर आ रहा है इसमें हम इमली का पल्प डालेंगे 4 टेबल स्पून हम यूज कर रहे हैं यह डाल देते हैं इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाएगा स्टीम राइस हो और यह अलू मज़ा ही आ जाए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बहुत ही चटपटे यह बनते हैं तीखे चटपटे आलू 5 मिनिट हमने इसको ऐसे कुक करना है यह 5 मिनिट हो गए हैं इमली का पल्प डाल के भी कुक करते हो हैं यह अलू बनके एकदम त्यार हो गए हैं इस टेम पर फ्लेम ओफ करते हैं बहुत ही टेस्टी यह अलू बने हैं इसको आप जरूर बनाएं अगर आपने हमारे चैनल को अबी तक सब्सक्राइब निक है, इसको सब्सक्राइब करें, अगर आपको हमारी रेस्पीज पसंद आ रही है, ज़्यादा से ज़्यादा शेर करें, लाइक करना ना भूले, थैंक यू